हेलो 42, अभिवादन आपका Xzimer के इस नए वीडियो में। आजकल हम भोजन और कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स के साथ कई तरह के टॉक्सिक इंग्रेडिएंट अपने खून में पहुंचा रहे हैं और खून को साफ करने के लिए हम किसी भी प्रकार का कोई उपाय भी नहीं करते। जब आपका खून अशुद्ध होगा तो आपको कई तरह की व्याधियां बड़ी आसानी से लगेंगी और इन व्याधियों को आप बड़ी आसानी से दूर भी कर सकते हैं। तो कैसे करें अपने रक्त को शुद्ध, यही है इस वीडियो का विषय, जिसमें आप जानेंगे 7 बेस्ट blood purifier brands कौन से हैं ये, और इसके अलावा और भी बहुत कुछ है इस वीडियो में आपकी जानकारी के लिए। और आज का यह वीडियो आप सभी के साथ आरती सोनी जी को समर्पित है। इस वीडियो में मैंने 3 ब्रांड्स को नहीं शामिल किया है। इनमें सबसे पहला नाम है झंडू लालिमा blood purifier, दूसरा है डाबर एक्टिव blood purifier, क्योंकि इन ब्रांड्स में प्रिजर्वेटिव के रूप में मिथाइल पैराबिन का इस्तेमाल किया गया है जो कि स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। और तीसरा ब्रांड है हमदर्द की साफी। साफी की इंग्रेडिएंट लिस्ट देखने से यह कतई पता नहीं चलता कि इसको बनाने के लिए कौन सा प्रिजर्वेटिव इस्तेमाल किया गया है। साथ ही अगस्त 2005 में United Kingdom Department of Health की medicine and health care product regulatory agency ने साफी में ज्यादा मात्रा में आर्सेनिक पाए जाने की वजह से इसे बैन कर दिया था। साथ ही अगले महीने हेल्थ कनाडा ने अपनी रिपोर्ट में कहा कि साफी में आर्सेनिक निर्धारित मात्रा से 40 गुना ज्यादा पाया गया। इस वजह से आज भी कनाडा और ऑस्ट्रेलिया में साफी एक बैन प्रोडक्ट है। इन्हीं कारणों से मैंने इन 3 प्रोडक्ट्स को अपने इस वीडियो में शामिल नहीं किया है। और इस वीडियो में मैंने जिन भी प्रोडक्ट्स को शामिल किया है उन्हें बनाने के लिए किसी भी प्रकार के टॉक्सिक इंग्रेडिएंट्स का इस्तेमाल नहीं किया गया है और प्रिजर्वेटिव में किसी भी प्रकार के पैराबिन का भी इस्तेमाल नहीं हुआ है। तो आइए अब बात करते हैं नंबर 7 के ब्रांड की, जो है नीमेलिया स्किन केयर टैबलेट। 200 रुपए में 100 टैबलेट का यह पैक आपको मिलता है और इसको बनाने के लिए नीम, सल्फर, अमलतास जैसे 13 आयुर्वेदिक औषधियां मिलाई गई हैं। यह ब्रांड स्किन प्रॉब्लम्स जैसे डर्मेटाइटिस, स्किन एलर्जी, मुहासों की समस्या को दूर करने के लिए बहुत ही उपयोगी है। आप अपनी स्किन प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए इस ब्रांड का उपयोग कर सकते हैं। नंबर 6 पर मैंने रखा है Rex Musaffi Ajeeb blood purifier को। 200 ml की मात्रा आपको 110 रुपए में मिल जाएगी। हिना, गुलाब, चिनबेरी, सीसम, खस जैसे 21 जड़ी बूटियों के इस्तेमाल से इस सिरप को बनाया गया है। इस सिरप का इस्तेमाल ऐसे लोगों के लिए फायदेमंद है जिनको छोटी-छोटी बातों पर जल्दी गुस्सा आता है या आपकी रक्त की अशुद्धियों को आसानी से और बिना किसी दुष्प्रभाव के दूर कर सकता है। और आइए अब बात करते हैं नंबर फाइव के ब्रांड की, जो है Vaidyanath Surakta Syrup. 400 ml की मात्रा दो सौ रुपए में आपको मिल जाती है। अनंतमूल, सनाय, हरितकी, अमलतास, गिलोय, नीम छाल और मजिष्ठा जैसे 20 हर्ब के मिश्रण से बना वैद्यनाथ का यह ब्रांड आपके रक्त को शुद्ध करके किसी भी प्रकार की स्किन प्रॉब्लम जैसे पिंपल्स, एक्जिमा, सोरासिस और ईचिंग को दूर करने में आपकी मदद करता है। और नंबर चार पर मैंने रखा है Unjha Puritin Capsule को। एक सौ दस रुपए में 30 कैप्सूल का पैक आपको मिलता है। इस आयुर्वेदिक दवा का इस्तेमाल खून साफ करने के साथ साथ किसी भी प्रकार के बैक्टीरियल, फंगल और एलर्जिक रिएक्शंस को दूर करने के लिए किया जाता है। इसमें मिले 11 आयुर्वेदिक तत्व बिना किसी दुष्प्रभाव के आपके रक्त को शुद्ध करके आपकी बीमारियों से रक्षा करते हैं। और टॉप थ्री ब्रांड्स जानने से पहले आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि इन ब्रांड्स को खरीदने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक को भी चेक कर सकते हैं। और आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको यह वीडियो कैसा लगा और भविष्य में आप किन प्रोडक्ट्स के वीडियोस देखना चाहते हैं। और आइए अब बात करते हैं नंबर थ्री के ब्रांड की, जो है Vaidyanath Raktashodhak Tablet. एक सौ तिरसठ रुपए में पचास टैबलेट आपको मिलती है। मजिष्ठा, सल्फर, अनंतमूल, त्रिफला, आंवला, हिरितकी, बिभितकी जैसे हर्ब के मिश्रण से बना यह ब्रांड आपके रक्त को तो शुद्ध करता ही है, साथ ही रक्त में हीमोग्लोबिन की मात्रा भी बढ़ाता है। इसके इस्तेमाल से मुहासे, हेडक, कफ और कब्ज की भी समस्या से आपको मुक्ति मिलती है। यह आपके इम्यून सिस्टम को भी मजबूत करता है, जिससे शरीर बीमारियों से मुक्त होता है। और आइए अब बात करते हैं नंबर टू के ब्रांड की। नंबर टू पर मैंने रखा है Roop Mantra Ayurvedic Blood Purifier. 200 ml का यह सिरप एक सौ पैंसठ रुपए में मिलेगा। नीम, चिरैता, तुलसी, कासनी, मजिष्ठा, बबूल, गिलोय, सारिवा, सेन्ना, कचूर और पित्तपाड़ा जैसे 28 इंग्रेडिएंट से बने इस ब्रांड का इस्तेमाल करने से न सिर्फ acne, pimples, dark spot, burning sensation, itching, redness, skin allergy दूर होती है, साथ ही इसमें मिले तत्व तो आपके रक्त में हीमोग्लोबिन की मात्रा भी बढ़ाते हैं और लीवर को डिटॉक्सिफाई करके कॉन्स्टिपेशन कम करते हैं। इस ब्रांड को बनाने में जिन तत्वों का इस्तेमाल किया गया है उससे आपके डेली लाइफ का भी स्ट्रेस कम होता है। इस ऑलराउंड सिरप के इस्तेमाल के कई सारे फायदे हैं और ये फायदे आप कम पैसे में आसानी से पा भी सकते हैं। और आइए अब बात करते हैं नंबर वन के ब्रांड की, जो है Dabur Mahamanjisthadi Kwath Kadha Syrup. 450 ml आपको एक सौ चालीस रुपए में मिलता है और आप चाहें तो Patanjali Mahamanjisthadi Kwath भी खरीद सकते हैं। 450 ml मात्रा आपको सत्तर रुपए में मिलती है। दोनों ही ब्रांड में इंग्रेडिएंट सेम है। इन ब्रांड्स को बनाने के लिए इकतालीस अलग-अलग आयुर्वेदिक herbs का इस्तेमाल किया गया है। इसके इस्तेमाल से खून तो साफ होता ही है, साथ ही स्किन प्रॉब्लम्स भी दूर होती हैं। इंडाइजेशन, कफ जैसी कई सारी बीमारियां बहुत आसानी से और कम पैसे में दूर हो जाती हैं। भारतीय बाजार में इससे अच्छा, सस्ता और सुरक्षित कोई भी ब्रांड नहीं है। इसके इस्तेमाल से आप कई सारी स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं से आसानी से मुक्ति पा सकते हैं।
और इस वीडियो में मैंने जिन सिरप ब्रांड्स के बारे में आपको बताया है उनका इस्तेमाल डायबिटीज से पीड़ित लोगों को नहीं करना चाहिए। डायबिटिक लोगों के लिए टैबलेट का इस्तेमाल करना सुरक्षित रहेगा। इन दवाओं के इस्तेमाल के साथ साथ आपको अपनी दिनचर्या में हरी पत्तेदार सब्जियां, फल और व्यायाम को भी शामिल करना चाहिए। रात में सोते समय दूध में आधा चम्मच हल्दी मिलाकर पिएं। हल्दी में करक्यूमिन नाम का कंपाउंड पाया जाता है जो प्राकृतिक तरीके से खून तो साफ करता ही है, साथ ही आपके शरीर में हीमोग्लोबिन की मात्रा भी बढ़ाता है और आपके लीवर को स्वस्थ रखता है। इन सभी चीजों के अलावा रक्त को शुद्ध करने का एक और अच्छा उपाय है, वह है वाटर फास्ट। आपको 12 से 72 घंटे सिर्फ पानी का ही सेवन करना है। जब आप कुछ खा नहीं रहे होते हैं तो शरीर अपनी ऊर्जा की जरूरतों को पूरी करने के लिए अपने रिजर्व का इस्तेमाल करता है, जिससे शरीर के टॉक्सिन्स भी दूर होते हैं। आपको वाटर फास्ट अधिकतम 72 घंटे के लिए रखना होता है। अगर आपको 72 घंटे का वाटर फास्ट करना लगभग असंभव लगता हो तो आपको 12 घंटे से शुरुआत करनी चाहिए, फिर धीरे-धीरे इसे 72 घंटे तक ले जाएं। 18 से 20 घंटे के बाद शरीर में ऑटोफेजी शुरू होती है, जिसमें शरीर की स्वस्थ कोशिका अस्वस्थ और क्षतिग्रस्त कोशिकाओं को स्वयं खाना शुरू करती है और आपका शरीर प्राकृतिक रूप से स्वस्थ होता है। इसका इस्तेमाल कई तरह की बीमारियों को दूर करने के लिए भी किया जाता है और इस प्रक्रिया को ऑटोफेजी कहते हैं। ऑटोफेजी के परिणाम इतने चमत्कारिक हैं कि 2016 में medicine का नोबेल प्राइज इस विषय पर शोध करने वाले जापानी रिसर्चर योशिनोरी ओहसुमी को दिया गया था। तो ऑटोफेजी को अपने जीवन का हिस्सा बनाइए और सभी बीमारियों से बिना किसी दवाओं के मुफ्त में मुक्ति पाइए। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि 72 घंटे का वाटर फास्ट करने से आप लगभग 10 से 12% तक अपने भोज्य पदार्थों का सेवन कम करते हैं, जिससे फ्री रेडिकल्स का भी निर्माण कम होता है और आप रोगमुक्त होते हैं। वाटर फास्ट करने से पहले आपको कुछ बातों को ध्यान में जरूर रखना चाहिए, जैसे एक महीने में सिर्फ एक बार आपको 72 घंटे का वाटर फास्ट करना है। 15 दिन में आप एक बार 36 घंटे का वाटर फास्ट कर सकते हैं। बुजुर्ग, गर्भवती महिलाएं, ब्रेस्ट फीडिंग कराने वाली महिलाओं के साथ डायबिटीज से पीड़ित लोगों को वाटर फास्ट नहीं करना चाहिए। और जब भी आप अपना वाटर फास्ट तोड़ें तो अचानक से ज्यादा भोजन ना करें। भोजन में मीठा तो कतई ना लें और तली भुनी चीजों से भी परहेज करें। आपका पहला मील अंकुरित अनाज होना चाहिए। उसके बाद आपको फल और हरी पत्तेदार सब्जियां खानी चाहिए। धीरे-धीरे करके आप अपनी नॉर्मल मील पर लौट सकते हैं। तो इन उपायों को अपनाकर आप भी अपने रक्त को शुद्ध और शरीर को स्वस्थ कर सकते हैं। तो आज का यह वीडियो यहीं पर होता है समाप्त। इस विषय से संबंधित अगर आपका कोई प्रश्न है तो कमेंट जरूर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका अनंत धन्यवाद। नमस्कार।